तो आज हमारा क्वेश्चन है solve five x minus seven upon three x equal to two and check your solution. हमें पहले सॉल्व करना, फिर चेक करना अपना सॉल्यूशन सही है या नहीं। क्या है हमारा question? Five x minus seven upon three x equal to two. अब देखो ये तो फ्रैक्शन में, ये नॉन फ्रैक्शन, तो इसके नीचे हम वन लगा सकते हैं, इसको भी फ्रैक्शन में कहें। वन से कोई मतलब नहीं होता क्योंकि वन का आप किसी भी मल्टीप्लाई करो डिवाइड करो सेम आता है, ठीक है। अब इसको यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई और इसको यहाँ, ठीक है। अगर वन का फाइव से करेंगे तो फाइव ही एक्स आएगा भाई, और वन का सेवन से करेंगे तो सेवन ही रहेगा। अब ये लीनियर टू और थ्री का अगर करेंगे तो सिक्स एक्स आएगा, टू थ्री जा सिक्स, ठीक है, मतलब थ्री एक्स इंटू टू किया गया, ठीक है, तो कितना है सिक्स। अब हम इसमें क्या करेंगे, एक्स एक्स को एक तरफ ले आएंगे, जैसे ये फाइव एक्स है एक तरफ लाएंगे तो फाइव एक्स, ये बीच में कितना साइन है, इक्वल का साइन है, जब भी इक्वल से आगे या पीछे कोई डिजिट जाएगी तो उसके साइन क्या होते हैं, चेंज होते हैं। अब यहाँ ये सिक्स प्लस में तो यहाँ जाके माइनस हो जाएगा सिक्स एक्स, ये कितना है माइनस सेवन है, ये पीछे जाएगा तो ये प्लस सेवन हो जाएगा। देखो सिक्स में से फाइव गया, क्या बचेगा वन, तो मतलब एक्स बचे minus x equal to seven. ये हम अगर हटा देंगे तो एक्स इक्वल टू क्या आएगा माइनस सेवन हो जाएगा, कितना हो जाएगा माइनस सेवन, इसको हमने यहाँ डाल दिया, ठीक है। अब ये हमें चेक करना आंसर अपना, तो हमारा क्या था five x minus seven upon three x equal to क्या टू, ठीक है। तो फाइव एक्स या क्या रखना माइनस सेवन रखना है क्योंकि हमारा आंसर एक्स क्या रखना है और सेवन, और three into minus seven, seven five से क्या हो जाएगा थर्टी फाइव, माइनस में आएगा, और ये माइनस सेवन और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन पर माइनस में आएगा क्योंकि माइनस है। अब थर्टी फाइव और सेवन कितना हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, लेकिन साइन माइनस का ही आएगा, कितना हो जाएगा फोर्टी टू, ठीक है, और माइनस ट्वेंटी वन। अब इसको काटेंगे, ठीक है, माइनस से माइनस कट जाएगा, ट्वेंटी वन टू ये कितना हो जाएगा फोर्टी टू, तो हमारा टू आ रहा कि नहीं आ रहा, तो ये भी टू आ गया। Okay thank you.